शेयर बाजार में इन्वेस्ट करने का एक तरीका तो यह है कि आप एक डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट खोलें और डायरेक्टली shares बाय कर लें। दूसरा तरीका यह है कि आप Mutual Fund के जरिए स्टॉक मार्केट में इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करें। लेकिन यदि आप ये चाहते हैं कि आप shares डायरेक्टली बाय करें, लेकिन आपका जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है वो कोई फाइनेंशियल एक्सपर्ट डिजाइन करे ताकि आपको एक एक्सपर्टीज का फायदा मिल सके, तो ऐसे में आपके पास चॉइस है smallcase की। क्या होते हैं smallcase और ये किस तरह से Mutual Fund के जैसे हैं या उससे अलग हैं और क्या है दोनों में से बेहतर, आज के इस वीडियो में हम इस पर चर्चा करेंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner. तो सबसे पहले समझते हैं कि smallcase होते क्या हैं। बेसिकली यदि आपको stocks बाय करने हैं तो आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट की जरूरत होगी जो कि आप किसी ब्रोकर के पास ओपन करेंगे। साथ ही आप ये भी चाहते हैं कि आपको किसी फाइनेंशियल एक्सपर्ट या वेल्थ मैनेजर की मदद मिले, तो smallcase बेसिकली एक फिनटेक कंपनी है जो अपने प्लेटफॉर्म पर स्टॉक ब्रोकर्स, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स और इन्वेस्टर्स को कनेक्ट करता है। ये financial experts basically SEBI registered investment advisors या रिसर्च एनालिस्ट होते हैं और साथ ही smallcase ने कुछ सिलेक्टेड स्टॉक ब्रोकर्स जैसे कि Zerodha, HDFC securities, Kotak securities, Upstox, इस तरह के स्टॉक ब्रोकर्स के साथ टाई अप किया हुआ है। तो यदि आप इन स्टॉक ब्रोकर्स के पास डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं या ऑलरेडी आपका इन ब्रोकर्स के पास डीमैट अकाउंट है, तो आप इन रेडीमेड पोर्टफोलियोज जो कि फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स ने डिजाइन किए हैं उन्हें एक्सेस कर सकते हैं। हाँ, ऑफ कोर्स इसके लिए आपको एक सब्सक्रिप्शन अमाउंट भी पे करना होगा। अब जिस तरह Mutual Fund में अलग-अलग कैटेगरीज होती हैं, यानी कि आप डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या एक थीमेटिक फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उसी तरह से smallcase में भी थीम बेस्ड पोर्टफोलियोज होते हैं। जैसे कि आप एक smallcase डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो मान लीजिए टॉप हंड्रेड stocks या ऑल वेदर investing, इस तरह के पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर किसी पर्टिकुलर थीम जैसे कि राइजिंग रूरल डिमांड या the greater Indian middle class, इस तरह के पोर्टफोलियो का चुनाव कर सकते हैं और उस smallcase में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि Mutual Fund एक रेगुलेटेड प्रोडक्ट है, यानी कि यहां पर कितना एक्सपेंस लगेगा, एक स्कीम का इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम कितने shares में हो सकता है या एक सेक्टर में मैक्सिमम कितना एक्सपोजर हो सकता है, ये सब सेबी द्वारा पहले से निर्धारित है। लेकिन यदि हम smallcase की बात करें तो smallcase सेबी द्वारा रेगुलेटेड नहीं है, लेकिन हां ये जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं, ये सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट प्रोफेशनल्स हैं। ये या तो जैसा मैंने कहा कि इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स या रिसर्च एनालिस्ट होते हैं। दूसरा बड़ा फर्क यह है कि जब आप Mutual Funds में इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आप Mutual Funds की यूनिट्स बाय करते हैं और Mutual Funds stocks में इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन यदि आप SmallCase बाय करते हैं तो यहां पर आपका इन्वेस्टमेंट डायरेक्टली stocks में होता है, यानी कि stocks आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होते हैं, तो इसलिए आपको डीमैट अकाउंट की यहां पर जरूरत होती है। Mutual Fund के पोर्टफोलियो में जो भी चेंजेस होते हैं, रीबैलेंसिंग होती है, वो Fund Managers अपने हिसाब से तय करते हैं और उसके लिए Fund Managers को किसी इन्वेस्टर की या इन्वेस्टर्स की कंसेंट की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जब आप SmallCase में इन्वेस्ट करते हैं तो यहां पर जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं वो समय-समय पर रीबैलेंसिंग की राय तो देते हैं, सजेशन देते हैं, लेकिन आपको सजेशन को पूरी तरह से एक्सेप्ट करना है या अपने हिसाब से पोर्टफोलियो को कस्टमाइज करना है, वो चॉइस आपके हाथ में रहती है, क्योंकि shares आपके डीमैट अकाउंट में हैं। जिस तरह से Mutual Fund की किसी स्कीम में मिनिमम अमाउंट तय होता है कि यानी कि किसी स्कीम में मिनिमम पाँच सौ रुपये या किसी स्कीम में मिनिमम फाइव थाउजेंड रुपीज से इन्वेस्टमेंट की शुरुआत की जा सकती है, उसी प्रकार से SmallCase में भी जो SmallCase आप सिलेक्ट करेंगे उसके लिए एक मिनिमम अमाउंट पहले से तय होगा। तो आपको डिसाइड करना है कि किस तरह के SmallCase में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और आप जितने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं क्या उसमें वो SmallCase खरीदना पॉसिबल है या नहीं है। आप Mutual Fund के तरह ही SmallCase में भी एसआईपी कर सकते हैं। अब यदि एक्सपेंसेस की बात की जाए तो Mutual Fund का एक्सपेंस रेशियो सेबी द्वारा तय है, यानी कि एक स्कीम का जो टोटल एसेट है उसका मैक्सिमम 2.25% तक एक्सपेंस रेशियो हो सकता है। हालांकि डायरेक्ट स्कीम में जो एक्सपेंस रेशियो है वो थोड़ा कम होता है रेगुलर स्कीम के कंपैरिजन में, लेकिन SmallCase में कई तरह के एक्सपेंसेस एप्लीकेबल हो सकते हैं, क्योंकि यहां पर आपके पास डीमैट अकाउंट होना जरूरी है, तो यहां पर डीमैट चार्जेस भी अप्लाई हो सकते हैं। साथ ही जब आप shares खरीदते हैं या बेचते हैं तो उस पर ट्रांजैक्शन चार्जेस भी अप्लाई हो सकते हैं। साथ ही आप जिस SmallCase को सब्सक्राइब करते हैं उसके लिए एक सब्सक्रिप्शन फीस भी अप्लाई हो सकती है। और यदि आपका पोर्टफोलियो छोटा है और सब्सक्रिप्शन फीस जो है वो फ्लैट है, तो ऐसे में हो सकता है कि आपका एक्सपेंस रेशियो SmallCase में ज्यादा हो जाए। अब बात करते हैं कैपिटल गेन टैक्स की। Mutual Funds में जब आप यूनिट्स रिडीम करते हैं तभी आपको उस पर कैपिटल गेन टैक्स पे करना पड़ सकता है। लेकिन बीच में यदि आपके पोर्टफोलियो में चेंजेस होते हैं, shares बेचे जाते हैं, तो उस पर आपको टैक्स नहीं पे करना होता है। आप जब तक होल्ड कर रहे हैं तब तक आपको कोई कैपिटल गेन टैक्स नहीं पे करना है। रिडम्पशन के टाइम पर ही आपको कैपिटल गेन कैलकुलेट करना होता है। लेकिन SmallCase में क्योंकि shares आपके डीमैट अकाउंट में होते हैं, तो यदि आप shares बेचेंगे या खरीदेंगे तो जब भी आप बेचेंगे उस पर आपको कैपिटल गेन टैक्स चुकाना पड़ सकता है। साथ ही Mutual Fund ने जिन shares में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, यदि वहां पर डिविडेंड डिक्लेयर होता है तो वो डिविडेंड आपके अकाउंट में नहीं आता, बल्कि वो Mutual Fund के पोर्टफोलियो में ही, असेट में ही जुड़ जाता है। लेकिन Smallcase में यदि उन shares पर डिविडेंड डिक्लेयर होता है तो वो डिविडेंड आपके अकाउंट में आएगा, और अब क्योंकि डिविडेंड टैक्सेबल है तो इस केस में इस पर आपको टैक्स पे करना पड़ सकता है। अब बात करते हैं कि किस तरह के इन्वेस्टर्स को Mutual Funds में इन्वेस्ट करना चाहिए और किस तरह के इन्वेस्टर्स के लिए Smallcase सूटेबल हो सकते हैं। तो मेरा मानना यह है कि ऐसे इन्वेस्टर्स जिन्हें equity मार्केट की बहुत अच्छी जानकारी नहीं है और वो goal based long term investment करना चाहते हैं, तो उनके लिए Mutual Funds ही सही हैं। लेकिन ऐसे इन्वेस्टर्स जो डायरेक्टली stocks बाय करना चाहते हैं लेकिन साथ ही चाहते हैं कि कोई फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स उनका पोर्टफोलियो डिजाइन कर दे, उन्हें stocks पर राय दे, तो ऐसे में Smallcase एक चॉइस हो सकती है। और ऐसा नहीं है कि Mutual Fund और stocks में से या Smallcase में से आपको एक ही सिलेक्ट करना है, आप अपने पोर्टफोलियो में दोनों को भी शामिल कर सकते हैं। यानी कि आप अपने लॉन्ग टर्म गोल के लिए Mutual Funds में एसआईपी कर रहे हैं और साथ ही आप एक थीम सिलेक्ट करके आपके किसी फाइनेंशियल गोल के हिसाब से और अपनी जरूरत के हिसाब से एक Smallcase में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं है कि यहां पर आप सिर्फ Mutual Fund में करें या केवल Smallcase में करें, आप दोनों में भी एक साथ इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और साथ ही यदि आप Smallcase में पहले से इन्वेस्ट कर रहे हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं और किसी Smallcase पर मेरी राय चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। और दोस्तों, यदि आपने हमारा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।